नमस्कार दोस्तों, आज की इस नया वीडियो में आपका स्वागत है। और पीछे जो आप देख रहे हैं वो है पुरी सी बीच का एक दृश्य। आज Annual Review करने का टाइम आ गया है। हम पहले चर्चा करेंगे मार्च महीना में मेरा परफॉर्मेंस क्या रहा, उसके बाद हम चर्चा करेंगे दो हज़ार इक्कीस बाईस फाइनेंशियल ईयर में कैसा रहा और उसका कंपैरिजन पिछले साल से, यानी कि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बीस और इक्कीस। और आप जैसे कि जानते हैं ये ऑप्शन व्हील ट्रेड्स जो मैं शुरू किया ये दो हज़ार बीस से शुरू किया हूं, तो उससे पहले का डेटा का कोई मतलब नहीं इसमें। तो ये दोनों साल आपको दिखाने का तात्पर्य यही है कि जो मैं अपना पहला वीडियो जो इस सीरीज का मैंने किया था नाइन्थ अगस्त दो हज़ार बीस, उसका जो कैप्शन है शायद आप उसका देख पा रहे होंगे, मैं उसका स्क्रीनशॉट जो है मैं बैकग्राउंड में दिया हूं। तो कंसिस्टेंट रिटर्न, तो यही प्रूफ करना है कि कंसिस्टेंट रिटर्न पॉसिबल है या नहीं है। तो ये पॉसिबल है, लेकिन पहले चलते हैं ये देखने के लिए कि मार्च दो हज़ार बाईस में मेरा परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो ये रहा मार्च बाईस में, जैसे कि आप देख पा रहे हैं निफ्टी ने मार्च में चार परसेंट रिटर्न दिया, लेकिन मेरा return in March twenty nine sorry March twenty two was minus five point six two percent, यानी कि टोटल चार लाख इक्कीस हजार चार सौ बीस रुपया का लॉस। ये लॉस क्यों हुआ? तो दोस्तों, जो लोग मेरा सोशल मीडिया में मेरे से जुड़े हुए हैं, either it is a Twitter और व्हाट्सएप और Telegram में, सब जानते हैं इस महीना शुरू होने के पहले ही दिन फर्स्ट मार्च को मैंने बता दिया कि मैं लॉस बुक करने वाला हूं। मैं इसलिए लॉस बुक कर रहा था कि मेरा जो प्रॉफिट है उसमें से कुछ टैक्स में बचत हो, तो it is a deliberate loss that I took upon. तो ये लॉस के लिए मैं करीब छह लाख रुपया का शेयर्स मैंने सेल किया in the month of March. अगर आप छह लाख रुपया माइनस उसको निकाल देंगे तो डेफिनेटली जो मार्च बाईस का जो परफॉर्मेंस है वो पॉजिटिव में आता है। लेकिन ये छह लाख के लिए मुझे काफी तैंतीस परसेंट टैक्स ब्रैकेट में मुझे दो लाख रुपया का इनकम टैक्स का बेनिफिट हो जाएगा, तो उतना टैक्स मुझे देना नहीं पड़ेगा। तो जो शेयर मैं बेचा हूं फिर बाद में जो उसमें से अच्छे शेयर है उसको मैं खरीद लूंगा, तो इस हिसाब में बचत हो जाएगा।
तो ये आपने देख लिया मार्च बाईस का लेखा जोखा जो कि आपके सामने स्क्रीन पर है। और इसके बाद हम देखते हैं फर्स्ट अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से लेकर thirty first March दो हज़ार बाईस तक परफॉर्मेंस कैसा रहा। इसके लिए मैं आपको एक लाइव वीडियो दिखा रहा हूं, देख लीजिए।
चलिए अब देखते हैं लाइव जो लास्ट फाइनेंशियल ईयर जो दो हज़ार इक्कीस बाईस, तो उसका हमारा प्रॉफिट क्या रहा। तो सबसे पहले हम जाते हैं रिपोर्ट पे। रिपोर्ट में जाकर प्रॉफिट एंड लॉस देखते हैं। यहाँ इक्विटी है, कंबाइंड को हम लोग कर लेंगे रियलाइज्ड प्रॉफिट, और जो तारीख है हम उसको कर देंगे first April first April two thousand twenty one to thirty first March twenty two. तो ये देखिए first April two thousand twenty one to thirty first March two thousand twenty two check करते हैं। सो, ध्यान में रखें जो net realise profit is twenty three point seven two lakhs from equity ज़्यादा है क्योंकि इस बार मैं ज़्यादा Covered Call किया था, सो ज़्यादातर प्रॉफिट इक्विटी में आया है। Then let us go to the F and O, that is future and option. Future and option में फिर उसी डेट में चेंज रेंज सही रहे वही रहेगा। रियलाइज प्रॉफिट कितना है सेवन पॉइंट जीरो टू। तो ये रहा उसका लाइव। जो किसी का मन में कुछ शंका, कभी कभी मैं ऐसा सवाल देख लेता हूं तो इसीलिए मैंने लाइव दिखाया।
अब आप देख चुके हैं मेरा जो टोटल प्रॉफिट दो हज़ार इक्कीस बाईस का रहा तीस लाख अठहत्तर हजार एंड मेरे ये फाइनेंशियल ईयर में मेरा जो रिटर्न रहा इकतालीस पॉइंट ज़ीरो चार परसेंट। ध्यान रखें, अगर मैं अपना लॉस नहीं बुक करता मार्च में, ये करीब पचास परसेंट होता है होता, लेकिन मुझे कोई परसेंटेज का कंपटीशन में जाना नहीं है। मुझे अपना फायदा किसमें ज्यादा है, किसमें मैं अपना पैसा बचत कर सकूं कुछ, तो उसके लिए मैंने ऐसा किया। तो इसीलिए ये जो फिगर है जो कि पचास परसेंट के आसपास होता, it has come down to forty one point zero eight percent profit against Nifty जो रिटर्न दिया इक्कीस बाईस में वो रहा अठारह पॉइंट आठ नौ परसेंट। तो मैं निफ्टी को हंड्रेड परसेंट जो दो गुना करके मेरा अपना नेट प्रॉफिट निकाला। तो this is what I expected. आप लोग को पता होगा जब लास्ट Annual Review मैं in the month of April लाया था, उसमें मैं अपना target two percent per month रखा था, लेकिन आप यहां देख रहे हैं it is much more than that. तो ये करीब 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 थ्री परसेंट से भी ज़्यादा है ये, तो this is quite good for me. और ये फिगर काफ़ी अच्छा होता है, लेकिन आप लोग जानते हैं कि जो कोविड आया, ओमिक्रॉन, उसका कुछ इफेक्ट आया, उसके बाद इफेक्ट इसमें भी आया जो रशिया और यूक्रेन में जो लड़ाई चल रहा है उसका भी इफेक्ट आया। फॉर this reason only ये काफ़ी मार्केट काफ़ी ऊपर नीचे होने लगा, वेरी volatile. आप देखेंगे एक एक दिन में दो सौ तीन सौ पॉइंट चार सौ पॉइंट का ऊपर नीचे जब मार्केट होता है तो वहां अपना हिम्मत बनाए रखना, अपना इमोशन को कंट्रोल करना, उस हिसाब में ऐसा परफॉर्मेंस देना मैं सोचता हूं कि बेटर है। हाँ, ये तो मेरा जो टारगेट था टू परसेंट से काफी अच्छा है, लेकिन ये जो इकतालीस पॉइंट ज़ीरो चार परसेंट है ये काफी ज्यादा हो सकता था, काफी ज्यादा हो सकता था। तो ये रहा। और मैं जो आपको बताया तीस पॉइंट सेवन एट लाख कैसा रहा, ये देखिए, जो फ्यूचर में जैसे पहले वीडियो में बताया था seven point zero two lakhs, और जो net realise profit from equity segment twenty three point seven two lakhs. तो मैंने अपना वीडियो में अभी छोटा सा जो वीडियो आपको दिखाया था उसमें बताया कि because most of the covered calls were there, जब शेयर प्राइस ऊपर उठने लगे जहां जहां, तो मैंने वहां प्रॉफिट बुक कर लिया। और जैसे कि आप जानते हैं Covered Call एक ऐसा स्ट्रेटेजी है जहां लॉस हो ही नहीं सकता। इधर डेरिवेटिव में प्रॉफिट होगा एंड इक्विटी में प्रॉफिट होगा, और इक्विटी में तो डेफिनेटली होगा, भले डेरिवेटिव में कुछ लॉस हो। कुछ लोग पूछते हैं सर डेरिवेटिव में मेरा लॉस हो रहा है। अरे भाई, आपने Covered Call लिया तो आपको तो प्रॉफिट इक्विटी से आता होगा ना, इक्विटी सेगमेंट से। आपको दोनों मिलाकर देखना, प्रॉफिट आपको दो पेड़ लगाया है तो एक में अगर आपका प्रॉफिट आ रहा है तो आप क्यों फिक्र कर रहे हैं दूसरे में क्या हो रहा है, नेट प्रॉफिट में होना चाहिए। तो इसीलिए जब मार्केट डाउन ट्रेंड में रहता है, काफी volatile रहता है, तो उसमें आप लोग को मैं अपने पुराने वीडियोस में मैं बताया हूं, तो आप Covered Call के लिए ध्यान दीजिए। जो बुल पुट स्प्रेड होता है उसमें कभी कभी दिक्कत आ जाता है जब मार्केट नीचे जाता है, क्योंकि जो पुट होता है और वो डीप इन the money जब होता है तो उसमें लिक्विडिटी नहीं मिलता है unless they are the top ten fifteen shares है। तो उसमें थोड़ा ध्यान रखिए। बुल पुट स्प्रेड करने से ठीक है, आपको मार्जिन कम लगता है या उसमें आपको आपका लॉस लिमिटेड रहता है। लेकिन मैंने देखा जहां मार्केट नीचे चला जाता है कुछ कुछ शेयर में ये बड़ा दिक्कत हुआ कि शेयर जो नीचे जाने के बाद जो पुट है deep in the money call and जो दोनों पुट हम लोग सेल किए थे उसमें मुश्किल आया।
तो आज का मार्केट में आप क्या करें मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले हम ये देख लेते हैं दो हज़ार बीस और इक्कीस में हमारा परफॉर्मेंस कैसा रहा था। तो ये रहा दो हज़ार बीस इक्कीस का जो परफॉर्मेंस, जो फर्स्ट अप्रैल दो हज़ार बीस से लेकर देखिए thirty first March दो हज़ार इक्कीस, उसमें eight point six nine lakhs net realise profit हुआ था फ्रॉम इक्विटी सेगमेंट, और फ्यूचर एंड ऑप्शन में net profit net realise profit and loss था twenty point zero three lakhs. तो this was the performance. तो अभी मैं आपको एक चार्ट दिखाऊंगा। तो ये देख लीजिए, ये जो चार्ट आप देख रहे हैं इसमें मैं दो हज़ार बीस इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस बाईस का मैं चार्ट बनाया हूं। दो हज़ार बीस इक्कीस में मेरा जो नेट प्रॉफिट था वो था twenty eight point seven two lakhs, और जो दो हज़ार इक्कीस बाईस है मेरा जो नेट प्रॉफिट है thirty point seven four lakhs. तो there has been increase from two thousand twenty twenty one. At the same time I will also say that मेरा जो कैपिटल था दो हज़ार बीस इक्कीस में वो बढ़कर दो हज़ार इक्कीस बाईस में सेवेंटी फाइव लाख हो गया। कुछ लोग देखते हैं कि भाई मेरा प्रॉफिट कितना हुआ, कितना परसेंटेज प्रॉफिट हुआ, लेकिन फिर भी पूछते रहते हैं हर एक महीना जब मैं अपना मंथली रिव्यू देता हूं या सोशल मीडिया में पोस्ट करता हूं, कुछ बहुत नेग्लिजिबल पीपल कि भाई आपका कैपिटल क्या है। भाई सिंपली अगर आपको पता है कि मेरा जो प्रॉफिट मैं दिखा रहा हूँ वो फलाना परसेंट है, तो उसको हंड्रेड परसेंट करना जितना होगा उतना ही मेरा कैपिटल है। तो ये रहा मेरा जो कैपिटल फॉर twenty one twenty two. अब चलते हैं ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री के लिए मैं क्या अपना टारगेट रखा हूं और मैं कितना कैपिटल एम्प्लॉय करने वाला हूं। मेरे लिए बहुत ही एक सिंपल फंडा मैं यूज करता हूं। तो मेरा ये जो thirty point seven four lakhs profit हुआ है, इसमें करीब दस लाख मेरा इनकम टैक्स जाने के बाद, इसके अलावा मैं दस लाख करीब दूसरे खर्चों के लिए मैं निकाल लूंगा। जब कोई ट्रेड कर रहा है तो उस पैसा को मुझे खर्चा भी करना पड़ता है, तो दस लाख टैक्स और दस lakh my expenses, personal expenses for various जो मेरा हेड्स है उसको जाने के लिए, उसके लिए मैं दस लाख निकाल लूंगा। तो मैं जो सेवेंटी फाइव लाख का जो कैपिटल था उसको दस लाख में बढ़ाकर मैं two thousand twenty two twenty three के लिए उसको मैं कर रहा हूँ eighty five lakhs. So it will be eighty five lakhs और उसमें मैं अपना पर मंथ टारगेट को मैं रिड्यूस फिर किया हूँ वन पॉइंट फाइव परसेंट। हाँ, वन पॉइंट फाइव परसेंट जब मैं करता हूं, it's a very conservative return, हो सकता है कि उससे ज़्यादा हो, लेकिन I will be happy, I will not take कोई ऐसा कि जहां रिस्की है वैसा ट्रेड मैं नहीं लूंगा। इसीलिए मैं अपने टारगेट को वन पॉइंट फाइव परसेंट रखा हूं, जब तक कि यूक्रेन और रशिया का मामला सुलझ ना जाए या जो अपना जो कोविड का मामला है सुलझ ना जाए। जब तक ये दोनों चीज रहेंगे तो मेरे टारगेट वन पॉइंट फाइव होगा। अगर भगवान करे, ईश्वर करे, अगर साल भर के अंदर मेरा जो ये जो दोनों प्रॉब्लम है, ये जो दोनों प्रॉब्लम अगर सही सही उसका निराकरण हो जाता है, सही सही वो खत्म हो जाते हैं, तो फिर I will be back to two percent per month. मेरा जो टारगेट जो नॉर्मल पिछले साल का था उसमें मैं आ जाऊंगा। तो उस हिसाब में चलते हैं। और मंथली मैं अपना जो रिपोर्ट्स है वो तो मैं अपना सोशल मीडिया में देता हूँ, Twitter में देता हूँ, Telegram में देता हूँ, जो जो लोग उसमें जुड़े हुए हैं वो लोग देखते हैं। और जैसा कि मेरा अपना ट्रेड, क्योंकि मैं जो करता हूँ मैं वही करता हूँ कि नहीं, उसको दिखाने के लिए मैं अपना ट्रेड पोस्ट करता हूँ। होने का बाद मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं देता, मेरा कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है, तो मेरे आपका कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ। मैं सिर्फ आपका अपना ट्रेड होने का बाद उसका स्क्रीनशॉट इसलिए देता हूँ कि आप रिलेट कर सकें जो Option Wheel Strategy का जो मैं आ, कर रहा हूँ काम, वो सही सही कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ।
अब डिस्कस करते हैं कि अपना जो अगला जो ट्रेड मैं करने वाला हूं, मैं कौन सा स्ट्रेटेजी ज़्यादा अपनाऊंगा। Cash secured put, covered call ये तो है ही है, बुल पुट स्प्रेड भी करूंगा, लेकिन मैं थोड़ा स्ट्रैंगल का ज़्यादा यूज करना अभी शुरू कर रहा हूं, क्योंकि जो प्रॉफिट का परसेंटेज है थोड़ा अच्छा रहे। और इसका नाम मैं दिया हूं cash secure and covered call strangle strategy. तो मतलब यह है सिंपली, जब अगर मेरा जो मैं पुट सेल किया हूं, जो मेरा कॉल सेल किया हूं, जो बीच में जहां भी अभी स्पॉट है वहां मैं कुछ शेयर खरीद लूंगा। अगर नीचे चले जाए तो मैं कैश सिक्योर्ड पुट के हिसाब में मैं उसको मैं ट्रीट करूंगा। अगर ऊपर जाए तो मैं स्टैगर्ड बाइंग जो करते रहता हूं वो करते रहूंगा और उस हिसाब से मैं अपना ट्रेड्स करूंगा। और उसमें एक चीज ध्यान देने वाला चीज यही रहेगा कि जो अभी मैं आपके सामने बताने वाला हूं। सबसे पहले जब मैं कॉल सेल करूंगा या पुट सेल करूंगा, थोड़ा ध्यान यही देना पड़ेगा कि जो पुट है करीब आठ से दस परसेंट नीचे जो करंट प्राइस है उसमें मैं सेल करूंगा, और जो कॉल है करीब दस से ग्यारह बारह परसेंट तक मैं ऊपर, आठ से बारह परसेंट, दस से बारह नहीं, आठ से बारह परसेंट ऊपर मैं कॉल सेल करूंगा, डिपेंडिंग अपन वो शेयर कैसे अपना बिहेव करता है, उसका पास्ट जो हिस्ट्री है उस हिसाब से उसको देखकर। इसके लिए मैं कोई चार्ट वगैरह देखने का जरूरत नहीं है, लेकिन एक चीज है कि जो मैं आपको बताया कि ये जब शुरुआत करूंगा इस स्ट्रैंगल का कि मैं पुट सेल किया और एक कॉल सेल किया, तो साथ में जो करंट प्राइस है, आज का जो प्राइस है, उस प्राइस में मैं करीब पच्चीस परसेंट, बीस टू पच्चीस परसेंट, ध्यान रखें ओनली बीस टू पच्चीस परसेंट शेयर खरीदूंगा। क्यों? क्योंकि अब मार्केट अभी भी volatile है, अभी भी रसिया यूक्रेन मामला खत्म नहीं हुआ, अभी चाइना हांगकांग में ओमिक्रॉन है, और आज पढ़ रहा था न्यूज में कुछ एक्सी वेरिएंट का कोई नया कोविड आ गया, क्या होगा पता नहीं है, तो सावधान रहना बेहतर है। इसलिए मैंने अपना टारगेट वन पॉइंट फाइव किया हूं, तो इसलिए मैं ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट रहूंगा, अब मैं इंतजार करूंगा। अगर शेयर प्राइस जो करंट स्पॉट प्राइस है नीचे गिर रहा है, तो जैसे कि मैं बताया मुझे कोई एक्शन लेने का नहीं है, भले मेरा जो पुट है इन the money हो जाए, भले उसमें काफी लॉस आ जाए, मुझे कुछ नहीं करना है। I will take a call, मुझे क्या करना है only in the expiry week. बीच में हड़बड़ाया मत, अगर हड़बड़ाना है तो फिर Option Wheel Strategy आपके लिए नहीं है। Option Wheel Strategy यही होता है जो कि मैं बार बार कहा हूं, तो invest at a lower price, तो नीचे जा रहा है तो आपको बाय करना है। अगर आप बाय करके होल्ड नहीं कर सकते हैं तो ये कृपया मत कीजिए, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम Option Wheel Strategy के जो कुछ लोगों के लिए ये होगा कि कैपिटल अरेंज करना, इसमें ज्यादा कैपिटल जरूरत होता है। इसलिए मैं आजकल किसी कोई भी मुझे लिखता है तो मैं बोलता हूँ भाई बारह लाख से नीचे तो आप कुछ कर ही नहीं सकते, कम से कम अगर दो ट्रेड नहीं लोगे तो उसमें आपको कोई फायदा नहीं होगा। एक ट्रेड में फंस गए तो पूरा फंस गए, फिर उसको निकालना मुश्किल हो जाता है। तो जितना बड़ा हो कैपिटल आपका तो उसमें ये अच्छा होता है, लेकिन पच्चीस lakh is a better thing. तो उसमें क्या होता है, जैसे कि मैं बताया अपना स्ट्रेटेजी डिस्कस कर रहा था, नीचे के जा रहा है तो देखिए आराम से आपका कॉल डीके हो रहा है, आराम से उसका प्रॉफिट लीजिए। और और उसके साथ क्या करेंगे आप, लास्ट वीक में हम लोग डिसीजन लेंगे, अगर दस परसेंट नीचे चला गया शेयर तो हो सके कि हम कुछ शेयर तभी खरीदेंगे, otherwise we will not buy any share, क्योंकि हमारे पास सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट है। तो अगर इसके लिए हम अपना कॉल को नीचे ला सकते हैं और प्रीमियम अपना अच्छा आएगा फ्रॉम कॉल सेल से, और नेक्स्ट मंथ में नेक्स्ट सीरीज के लिए भी पुट हम सेल करेंगे। उसके बाद क्या होता है, मान लीजिए खरीदने के बाद शेयर प्राइस ऊपर जा रहा है तो आपको तीन स्टेजेस में कम से कम दो भी कर सकते हैं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, आप अपना एक्सपीरियंस से कीजिए। आप कम से कम तीन स्टेज में आप अपना
शेयर बाय कीजिए, जी टी टी ऑर्डर लगाइए या कुछ और भी करके लाइव अगर करना चाहते हैं तो उसमें आप शेयर खरीदते रहिए। कितना खरीदना है, मार्केट अगर खराब है, ट्रेंड अगर खराब है, वोलेटाइल है, डाउन ट्रेंड है, तब आप साठ परसेंट शेयर खरीदोगे। जो लॉट का साठ परसेंट, चालीस परसेंट आप छोड़ देना। जब इन the money आएगा, कॉल इन the money होगा, तब डिपेंडिंग अपॉन कंडीशन, अगर बहुत जल्दी जल्दी ऊपर चला गया है तो आप को शेयर खरीदना पड़ेगा। Covered Call के इन the money जब हो जाएगा इमीडिएटली उसी समय खरीदना होगा, उसी स्ट्राइक प्राइस के आसपास खरीदना पड़ेगा। Otherwise you don't have to buy any stock, आप उसको प्रॉफिट बुक कर लीजिए। अगर पंद्रह बीस दिन चला गया तो प्रॉफिट बुक कर लीजिए, आपको इक्विटी में काफी पैसा मिल गया होगा, आपका जो पुट है उसमें काफी पैसा मिल गया होगा। कॉल में भले लॉस हो, लेकिन आप दिखा दीजिए तो तीनों लॉ तीनों लेग आप मैनुअली करोगे, कोई भी चीज ब्रोकर के लिए नहीं छोड़ना है, सब चीज मैनुअली करना है, ठीक है जी। तो उस हिसाब में आप करना है। हाँ, अगर आपने ट्रेड लिया और दो तीन दिन में शेयर प्राइस ऊपर भागने लगा तो आपके लिए कोई चॉइस नहीं है, otherwise that will be big loss in your जो कॉल आपने सेल किया है। क्योंकि मैंने अभी देखा L T T C, L T T S और एल टी I में तीन चार दिन में डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट होकर कम इन the money हो गया था मेरा कुछ ट्रेड। लकीली वो लास्ट वीक था मार्च का, तो इसीलिए मैं दोनों में अच्छा प्रॉफिट करके निकल गया। लेकिन ऐसा सिचुएशन होने से और हमारे पास कोई चारा नहीं रहेगा, हमको इन the money का स्ट्राइक प्राइस के आसपास जो बाकी चालीस परसेंट में शेयर खरीदने का बोला आप खरीद लीजिएगा, ये ध्यान में रखें। तो इस हिसाब में हम ट्रेड करेंगे और जो मेरा ट्रेड है जो मैंने बताया उसको मैं शुरू कर चुका हूं, इसका मैं पोस्ट भी लाइव कर चुका हूं, जो स्क्रीनशॉट है Twitter में और Telegram में मैं कर चुका हूं। Twitter और Telegram का जो आ, मेरा जो एड्रेस है मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूं, स्क्रीन में भी बीच बीच में आप देखे होंगे, स्क्रीन में आ रहा है, तो इसे देखिए। मैं सोचता हूं कि इस हिसाब में अगर हम करेंगे हमारा कैपिटल प्रिजर्वेशन रहेगा, उतना डर नहीं रहेगा कि मार्केट नीचे चले जाए। फ्यूचर लेने से सबसे बड़ी डर है अगर दो सौ पॉइंट नहीं चला गया, जो न्यूबीज है उनका हालत खराब हो जाता है। तो इसलिए जो बार बार मैं मना करता हूँ फ्यूचर के अगेंस्ट में Covered Call मत कीजिए, क्योंकि इसमें पूरा लॉट का लॉस हो रहा है। इसमें ट्वेंटी परसेंट का जो नीचे लॉस होगा लॉस वही होगा, उतना ही होगा। तो वो चीज एक बहुत ही अच्छा Improvisation है जो मैंने शुरू किया हूँ, तो इसको आप देखें इस हिसाब में करके
मैं तो कोई रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, लेकिन मेरा ट्रेड्स को देखें, अगर आपको कुछ सीख मिल रहा है तो उसको जा, उसका जानकारी लीजिए, आपका फायदा होना है से मेरे को बताइए। अगर कोई शंका है, कोई प्रॉब्लम है तो मेरे को आप यूट्यूब में जो कमेंट बॉक्स में आप मुझे क्वेश्चन करिए, या मुझे अपना जो Twitter है या मेरा जो Telegram है उसमें मेरे को सवाल कीजिए, मैं जवाब देते रहता हूँ। और इसी के साथ जो नए साल में आपका ज़्यादा प्रॉफिट हो, आप बहुत अच्छा करें, ट्रेड में बहुत अच्छा करें, स्वस्थ रहें, इसी कामना के साथ आज का इस वीडियो में समाप्त करता हूं। नमस्कार, फिर मिलेंगे।